अल्सलम वालीकूम उमीद करती हूं कि आप सब खैरेस से होंगे आमीन सुमामीन आद मेरा मच्छी फ्राइ करने का मन बुर रहा था तो मेरे शोहर को बली कि आद मच्छी लौपन फ्राइ करेंगे पांच किलो मच्छी है तीन से चार पानी से साफ धोली हूं मैं इसको यह अच्छी तरीखे से मसाले को मिक्स करते हूं ताकि मच्छी में अच्छी तरीखे से मसाले को मिक्स करने के लिए लगाने के लिए यह नगमक है यह हल्ली है जीरा पोडल है डनिया पोडल है यह मिट्ची है यह अच्छी से मसाले को मैं मिक्स करके मच्छी में लगोंगी अब मैं अपनी मच्छी को पूरा मसाला लगा के एक घंडे करें आप लोग देखिए पूरा मसाला मैं मच्छी को अच्छी तरीके से लगा दे रही हूं ताकि इसमें पूरा मसाला मिल जाएं माशालला बहुत अच्छी दिखती है मैं पूरी मच्छी को मसाला लगा चुकी अब ये एक घंटा भीगने रख रही हूँ आप देख सकते हैं मैं तेल गरम करने को रख दी हूँ कुनकुना गरम हो गया ये तेल अब मैं मच्छी एक घंटा भीगा के रखी ती ना फ्राइ करने के लिए बटला रही हूँ दिस्मिल्लै अमान गर्मी कि अ सब्सक्याम करें डूर इसले जिए सब्सक्भी धाशd अओनने हैं माश्य、 अच्छ 5000 बब्रस है किति व्रेल ईफूर को कला में माशा आओं तेल्व इता सेल हुग आवग को तो मच्छी थोड़ीता हैं तले के लिए संसार में मच्छी परशंद परठा दूँगी जब आपको बठलाओं माशला माशला बहुत अच्छा कलर आया है आप देख सकते हैं वन सेट पूरा कंप्लीट तैयार हो गई है अगे दूसरा सेट करने के लिए रखनी हूं में माशला देखिए वन सेट पूरा अच्छी तरीकर से कंप्लीट पक गया है ब्रॉन कलर हुए तक पकाना माशला माशला देख सकते हैं आप दो तरब भी अच्छे से प्राइब हो गई है अब मैं इसको निकार रही हूं बिस्मिल्ला इर्मानी रहीम अब मैं पूरी मशी इस तरह के से कर देती हूं अब मैं पूरी मशी इसी तरह के से कर देती हूं माशला माशला मैं पूरी मेरी मच्छी फ्राइब हो चुकी है आप लोग देख सकते हैं मज़े की बहुत अच्छी खुजबवा रही हैं बहुत मज़े की बनी है मैं टेस्ट करके देखती हूं माशला अच्छी बनी यमी बनी मेरी वीडियो को लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो अगली वीडियो में मिलेंगी मैं आप लोगों के साथ अल्ला हफीज